हेलो दोस्तों, welcome to Toppers Village. दोस्तों आज हम देखेंगे Exercise 3.3 का जो क्वेश्चन नंबर 24 एंड 25 है, ये दो क्वेश्चंस आज हम डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 24 एंड 25 दोनों लगभग आप देखोगे तो सेम टाइप के क्वेश्चन है। ये है cos 4x and ये है cos 6x। तो यहाँ पर cos 4x को देखो, यहाँ पर एंगल जो है थोड़ा सा यहाँ पे मिसप्रिंट है, लेकिन ठीक है, यहाँ पे x और यहाँ पर x, मतलब सिंपल एंगल चाहिए। जैसे यहाँ पे चार x है ना, तो यहाँ पर 4x मतलब या फिर 2x, ऐसे मल्टीपल एंगल्स की जरूरत नहीं है, हमें सिंप्लीफाइड चाहिए। फिर यहाँ पे 6x है तो इसके एंगल को भी हमें कम करना है, तो इसके लिए हमें किन फॉर्मूलों की जरूरत पड़ेगी वो मैंने यहाँ पर अलग से लिख रखे हैं। देखो दोस्तों, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 24 एंड 25 के लिए हमें इन फॉर्मूलाज की जरूरत पड़ेगी। अब यहाँ पर आप नोटिस करो कि cos 2x के यहाँ पे चार फॉर्मूले होते हैं, cos square x minus sine square x, दूसरा two cos square x minus one, तीसरा one minus two sine square x और चौथा है one minus tan square x upon one plus tan square x. एक बार मैंने सारे लिखे हैं, सबकी जरूरत नहीं पड़ेगी, वो देखेंगे किसकी जरूरत पड़ेगी। फिर टेन साइन टू एक्स का फॉर्मूला, साइन टू एक्स के दो फॉर्मूले होते हैं, two sine x cos x और नीचे ये दूसरा वाला है two tan x upon one plus tan square. Last में कोस थ्री एक्स की जरूरत पड़ेगी। कोस थ्री एक्स की जरूरत हमें यहाँ इसके अंदर नहीं पड़ेगी, कोस, कोस थ्री एक्स की जरूरत हमें यहाँ पड़ेगी क्वेश्चन नंबर 25 के अंदर। तो देखते हैं सिचुएशन वाइज हम क्वेश्चन का जो क्वेश्चन से रिलेटेड जो फॉर्मूला है वही उठाएंगे, सारे के सारे फॉर्मूले लगाने की जरूरत नहीं होती कभी भी। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 24 मैंने लिख लिया है, इसका जो एल एच एस वो भी लिख लिया है। अब यहाँ पर देखो कोस फोर एक्स है, यहाँ पर एक्चुअली आपको थोड़ा समझना पड़ेगा, ऑब्जर्व करना पड़ेगा अपना जो टारगेट है। एल एच एस से तो हम स्टार्ट कर रहे हैं, ये तो अपना स्टार्टिंग पॉइंट हो गया, लेकिन वो जो टारगेट है वो क्या है, आर एच एस है, तो हमें आर एच एस तक पहुंचना है। अब आर एच एस को आप अच्छे से ऑब्जर्व कर लो कि आर एच एस क्या लाना है, क्योंकि यहाँ पर कई फॉर्मूले होते हैं, जैसे टेंथ क्लास में होते थे ना, एल एच एस को देखते हुए हम चलते थे, तो यहाँ पर भी वही सिस्टम है, बस कुछ नए फॉर्मूले आ गए, ये वाले फॉर्मूले नए आ गए। अब यहाँ पर देखो कि पहली चीज़ तो साइन और कोस में हमें आंसर चाहिए, तो ये टेन वाला फॉर्मूला तो हम नहीं लगाएंगे, ठीक है। और फिर बचे यहाँ पर ये formula cos square x minus sine square x, फिर ये, ये कोस के अंदर, ये कंप्लीट साइन के अंदर है। तो देखो दोस्तों, मैंने भी इस क्वेश्चन को जब देखा ना तो सोचा भाई यार ये फॉर्मूला लगाऊं या फिर ये लगाऊं या फिर ये लगाऊं। तो एक चीज़ तो डिसाइड हुआ कि भाई ये टेन वाला तो नहीं लगाना, फिर कोस और साइन ये दो दो भी नहीं लगाने, हम एक से भी काम चला सकते हैं, क्योंकि फिर अगर आप ये लगाओगे तो फिर यहाँ पर इसका और इसका फॉर्मूला वापस लगाना पड़ेगा। क्यों लगाना पड़ेगा, यहाँ पे फोर एक्स है, जब आप ये फॉर्मूला लगाओगे तो यहाँ पे फोर एक्स होगा, यहाँ पे two x two x two x two x ऐसा बन जाएगा। तो फिर से हमें कोस टू एक्स या फिर साइन टू एक्स का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। आप एक चीज़ यहाँ पर देखो, यहाँ पर लिखा हुआ वन और यहाँ पर वन यहाँ पर मैच होता है, ये रहा, फिर माइनस तो माइनस, यहाँ पे एट है तो वो तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर टू आ गया, वो टू कांस्टेंट की टेंशन मत लो, आप एक्सप्रेशन को देखो, यहाँ पे जो एक्स है ना उससे रिलेटेड चीजें देखो। फिर देखो दोस्तों यहाँ पर है साइन स्क्वायर एक्स, जब फोर एक्स का हम ये फॉर्मूला लगा के तो यहाँ पर बन जाएगा sine square two x. Two x का एक्स हो गया, आधा हो गया ना, तो फोर एक्स का क्या हो जाएगा यहाँ पर टू एक्स बन जाएगा। तो यहाँ पे साइन टू एक्स का फॉर्मूला आके अटकेगा और साइन टू एक्स का फिर हम ये वाला फॉर्मूला और लगा देंगे। तो यहाँ पर फिर ऐसा sine square x into cos square ऐसा एक्सप्रेशन आ जाएगा। तो ऑब्जर्व करने का खेल यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा होता है। सॉल्यूशन देख लिए, देखने के लिए वीडियो मत देखो, आप ये देखो कि क्वेश्चन जब मैं पढ़, पढ़ता हूँ सबसे पहले तो मैं क्या बोलता हूँ, क्या अप्रोच लगाता हूँ, कैसे किस क्वेश्चन से कौन सी कौन सी चीज़ें कनेक्ट करता हूँ, आप वो समझो। तो दोस्तों अब क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो देखो यहाँ पर हमने भूमिका तो बनाई ली कि कैसे कैसे करना है। सबसे पहले कोस फोर एक्स है, तो कोस फोर एक्स का मैं कौन सा फॉर्मूला लगाऊंगा, ये वाला साइन वाला फॉर्मूला लगाऊंगा, one minus two sine square x. यहाँ पे लिख लेता हूँ, चूंकि कोस टू थीटा होता है one minus two sine square theta. अब यहाँ पर मैं थीटा की जगह क्या डाल देता हूँ, देखो यहाँ पे टू थीटा है, यहाँ पे फोर एक्स है, तो थीटा क्या हो जाएगा टू एक्स के बराबर मैं यहाँ पर थीटा की जगह टू एक्स डाल दूंगा। तो ये क्या बन गया cos two into two x cos four x. तो अगर ये ऐसा बन सकता तो ये भी कुछ ना कुछ बन जाएगा। टू थीटा का आधा हो गया तो one minus two sine square, यहाँ पे फोर एक्स का भी आधा हो जाएगा क्या, टू एक्स हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ तक हम पहुंचे। इसको थोड़ा सा और अच्छे से लिख लेता हूँ ताकि हम अगला वाले फॉर्मूले पर काम कर सकें। वन माइनस टू, यहाँ पे साइन स्क्वायर टू एक्स है तो इसको मैं ऐसे लिख लेता हूँ साइन टू एक्स का whole square, sine two x का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे साइन टू एक्स का फॉर्मूला हमें लगाना है। अब साइन टू एक्स के दो फॉर्मूले हैं, साइन कोस में और टेन के अंदर। तो अपना जो आर एच एस है वो तो ओनली साइन कोस के अंदर ही है, तो आप ये वाला फॉर्मूला मत लगाना, हम ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे यहाँ पर, और यहाँ पर हमने ये वाला पिक किया है। तो बस अब इसको यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कि साइन टू एक्स का हम कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, two sine x into cos x, ये वाला फॉर्मूला हम लगाएंगे। तो ये बन गया one minus two sine two x का formula two sine x into cos x का होल स्क्वायर। ठीक है, इधर ये फॉर्मूले वॉर्मूले इधर चल रहे हैं, तो इसको हम सोल्व करेंगे तो ये बन गया वन माइनस, ये हो गया टू, अंदर से क्या निकला टू का स्क्वायर फोर, साइन का स्क्वायर साइन स्क्वायर एक्स, फिर कोस का कोस स्क्वायर एक्स। देखो दोस्तों क्वेश्चन तो खत्म हो ही गया, जब हमने ऐसा लिखा ना यहाँ तक तो क्वेश्चन वहीं खत्म हो गया, बस आगे तो फॉर्मेलिटी चल रही है। One minus two into four क्या हो गया एट, यहाँ पे हो गया साइन स्क्वायर एक्स इंटू ये हो गया कोस स्क्वायर एक्स। तो ये क्या क्या आ गया, ये आर एच एस आ गया, खत्म। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ज्यादा कुछ नहीं देखना, बस डायरेक्ट करो, खत्म करो। कोस फोर एक्स आ गया, आधा करो, कम करो, ठीक है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 25 मैंने लिख लिया है और यहाँ पर आप देखोगे तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा लंबा जाएगा, ठीक है, थोड़ा सा लंबा जाएगा ये। यहाँ पर है cos six x, cos four x को तो हमने निपटा दिया, कोस टू थीटा का कोस टू थीटा का फॉर्मूला हमें पता ही था, कोस फोर थीटा का फॉर्मूला आ गया। अब कोस सिक्स थीटा का फॉर्मूला हमें बनाना है, कैसे बनाना है, जो हमें पहले से फॉर्मूला पता है उनकी मदद से बनाना है। तो देखो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के एल एच एस पर आते हैं। एल एच एस है कोस सिक्स एक्स, आपको आर एच एस से चालू नहीं करना। आर एच एस यहाँ पे सिंप्लीफाइड फॉर्म है, हाँ थोड़ा सा दिखने में बड़ा है लेकिन है सिंप्लीफाइड। यहाँ पर आप इसका कुछ ज्यादा बिगाड़ नहीं सकते, बहुत सारे होल स्क्वायर या होल क्यूब खुले होंगे ना, तब जाके ये एक्सप्रेशन ऐसा आया होगा।
तो आप इसको वापस समेट के ऐसा नहीं बना सकते। तो हम यहीं से इसी बंडल को खोलते हैं, कोस सिक्स एक्स है। तो देखो यहाँ पर अपने पास में दो चॉइस है, आप कोस थ्री एक्स के फॉर्मूले से भी स्टार्ट कर सकते हो और आप कोस टू एक्स के फॉर्मूले से भी स्टार्ट कर सकते हो। फिलहाल हम कोस थ्री एक्स के फॉर्मूले से स्टार्ट करते हैं। एक और चीज़ आप नोटिस करो, यहाँ पर सब कुछ कोस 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 के अंदर है, तो हम भी वही फॉर्मूला प्रीफर करेंगे जो कि कोस के अंदर लगेगा, ओनली कोस बनाता हो। जैसे कोस थ्री एक्स के फॉर्मूले में तो कोस ही कोस आएगा, लेकिन कोस टू एक्स के फॉर्मूले में हमें कोस वाला ये वाला फॉर्मूला में चाहिए, two cos square x minus one, ये वाला फॉर्मूला में चाहिए, साइन वाला नहीं चाहिए, ना ही टेन वाला, टेन वाला तो वैसे भी नहीं चाहिए। तो इसको मैं पहले कोस थ्री थीटा का फॉर्मूला लगाने के लिए तैयार करता हूँ, cos three into two x ऐसा बन गया। तो कोस थ्री एक्स का फॉर्मूला, कोस थ्री थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, four cos cube theta minus three cos theta. आप इसको ऐसे याद रख सकते हो, इस फॉर्मूले को मैंने एक बार ट्रिक भी बताई कि इसका ऐसा याद रखो, तैंतालीस माइनस इकतीस, मतलब फोर कोस क्यूब एक्स, तो फोर और ये थ्री आ गया, आएगा तो कोस कोस ही, और यहाँ पे कोस, यहाँ पे थ्री है और यहाँ पे इस कोस की पावर वन है, तो यहाँ पे थ्री थर्टी वन है ना, एक फोर्टी थ्री माइनस थर्टी वन, तैंतालीस माइनस इकतीस, ऐसे याद कर सकते हो। खैर ये तो है फॉर्मूले की बात, इसको अप्लाई करते हैं। तो आप एक चीज़ नोटिस करो यहाँ पर कि यहाँ पर कोस थ्री थीटा का फॉर्मूला लगाना है और कोस थ्री टू एक्स हमने बना लिया, तो यहाँ पर थीटा की जगह थीटा का रोल कौन प्ले कर रहा है, टू एक्स प्ले कर रहा है। तो कोस थ्री थीटा के फॉर्मूले का ये बन गया, तो इस फॉर्मूले का भी कुछ ना कुछ तो बन ही जाएगा। ये फॉर्मूला लिख देता हूँ, कोस थ्री थीटा तो ये तैयार है ही, फोर कोस क्यूब थीटा, तो four cos cube theta, theta आएगा, थीटा क्या है, थीटा का रोल कौन प्ले कर रहा है, टू एक्स, तो यहाँ पे टू एक्स आ गया। फिर माइनस यहाँ पर क्या है, थ्री कोस थीटा, तो थ्री कोस थीटा, थीटा की जगह फिर से क्या आ जाएगा, टू एक्स आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने की कोशिश करेंगे। तो फोर इसको मैं लिख लेता हूँ कोस टू एक्स का क्यूब माइनस, ये क्या बन गया, थ्री कोस टू एक्स, तो थ्री कोस टू एक्स। इसको हम सोल्व कर लेते हैं। मतलब सोल्व करने का मतलब देखो यहाँ पर क्या है, एक्स है, मतलब सिंपल एंगल है, लेकिन यहाँ पर टू एक्स एंगल है, तो हमें क्या लगा देना चाहिए, यहाँ पर जहां जाए यहाँ पर भी कोस टू एक्स का फॉर्मूला लगेगा और यहाँ पर भी कोस टू एक्स का फॉर्मूला लगेगा। कोस टू एक्स का कौन सा फॉर्मूला लगाना चाहिए, ओनली कोस वाला लगाना चाहिए। यहाँ पर ओनली कोस आ रहा है, अगर यहाँ पे ओनली साइन ही आता, साइन सिक्स वगैरह ये सब, तब यहाँ पर मैं अब लास्ट में जाके साइन का फॉर्मूला लगा देता, लेकिन यहाँ पर कोस है तो कोस का फॉर्मूला लगाते हैं। कोस का कौन सा फॉर्मूला लगा रहा हूँ मैं, यहाँ पे लगा देता हूँ, इसका क्यूब माइनस यहाँ पे थ्री और यहाँ पर भी उसी कोस टू एक्स का formula, cos two x equal to two cos square x minus one, और यहाँ पर भी cos two x equal to two cos square x minus one. इसको सिंप्लीफाई करते हैं। इसको सिंप्लीफाई देखो दोस्तों, यहाँ पर आप डायरेक्ट भी कर सकते हो, एक बार मैं रेफरेंस के लिए फॉर्मूला लिख देता हूँ ताकि हमें कंफ्यूजन ना हो। एक्चुअली हमें यहाँ पर ये जो ब्रैकेट है उसके होल क्यूब है, तो हमें होल क्यूब का फॉर्मूला खोलना है, और यहाँ पे माइनस है तो हमें ए माइनस बी के होल क्यूब का फॉर्मूला हमें ओपन करके देना है। तो यहाँ पर एकदम सिंप्लीफाइड फॉर्म लिखूंगा, वो नहीं लिखूंगा a cube minus b cube फिर minus three a b a minus b, और ब्रैकेट हमें ब्रैकेट वाला फॉर्मूला नहीं लगाना है। यहाँ पर एकदम सिंप्लीफाइड है तो मैं सिंप्लीफाइड फॉर्मूला ही लिखूंगा। A cube minus three a square b plus three a b square minus b cube, ये वाला फॉर्मूला हमें अप्लाई करके लिखना है। तो बाहर की तरफ फोर खड़ा है, यहाँ पर ये ए, ए का काम कौन, कौन कर रहा है, टू कोस स्क्वायर एक्स, और बी का काम कौन कर रहा है, वन। तो ए क्यूब, ए क्यूब मतलब इस पहले वाले का क्यूब, बी क्यूब मतलब दूसरे वाले का क्यूब। तो ए क्यूब मतलब टू कोस स्क्वायर एक्स का क्यूब, यहाँ पे ब्रैकेट चेंज कर लेते हैं, यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट लगा देता हूँ। फिर minus three a square b, तो minus three a square, a square मतलब इसका स्क्वायर, तो ये हो गया टू कोस स्क्वायर एक्स का स्क्वायर इंटू यहाँ पर बी है तो इंटू वन हो गया, फिर प्लस तो प्लस थ्री तो थ्री, ए तो ए की जगह क्या आ जाएगा two cos square x into, फिर यह देखो दोस्तों बी स्क्वायर, बी स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर, तो यहाँ पे वन का स्क्वायर आ जाएगा, वन का स्क्वायर कोई मतलब नहीं है, minus b cube, b cube मतलब वन का क्यूब, तो यहाँ पे वन का क्यूब आ जाएगा। तो यहाँ तक हमने ये वाला ये पोर्शन यहाँ पे लिख लिया, फैला के लिख लिया एक्सपेंड करके, और यहाँ तो किसी का होल स्क्वायर वगैरह है नहीं, तो इसको तो मैं ऐसा सिंपली खोल लेता हूँ। तो ये बन गया माइनस माइनस थ्री, इससे मल्टीप्लाई होगा तो माइनस थ्री इंटू टू, तो माइनस सिक्स कोस स्क्वायर एक्स, फिर minus three into minus one plus का थ्री बन जाएगा। अब दोस्तों इसको बस सोल्व करना है और लिखना है, थोड़ा यहीं पे ख़त्म करते हैं इसको। ये बना फोर इंटू टू, इसको सोल्व कर लेता हूँ एक बार के लिए। फोर, ये कितना बना, टू कोस स्क्वायर एक्स का क्यूब है तो टू का क्यूब आठ, कोस स्क्वायर एक्स का क्यूब कोस सिक्स एक्स, माइनस यहाँ पे क्या है टू का स्क्वायर है तो फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व हो गया, तो माइनस का ट्वेल्व कोस फोर एक्स। फिर यहाँ पर क्या है देखो, यहाँ पर तो कोई स्क्वायर है नहीं, इस वन का कोई मतलब है नहीं, तो थ्री टू जा कितना हो गया प्लस का six cos square x, minus one तो माइनस वन, और यहाँ पर अलग से ये लिखा हुआ है minus six cos square x plus three है। अब इसको बस ब्रैकेट ओपन करके सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो यहाँ पे कोस सिक्स एक्स, देखो अब लाइक टर्म्स और अनलाइक टर्म्स के बेसिस पे चलते हैं, जल्दी हो जाएगा। कोस सिक्स एक्स कहीं पर भी नहीं है, बस एक जगह है यहाँ पर, तो ये जब ब्रैकेट खुलेगा तो एट इंटू फोर क्या बन जाएगा thirty two cos six x. अब आते हैं उससे कम पावर पे, तो सिक्स से कम पावर क्या है फोर है, तो फोर बस यहीं पर है, मतलब कोस फोर एक्स और कहीं पर भी नहीं है। तो इस ये इसका कोएफिशिएंट क्या बनेगा माइनस ट्वेल्व इंटू फोर, तो ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, माइनस फोर्टी एट, और ये बन जाएगा कोस फोर एक्स। ठीक है, अब यहाँ पे देखो स्क्वायर दो जगह पर है, एक तो ब्रैकेट के अंदर है और एक ब्रैकेट के बाहर है। ठीक है, ब्रैकेट के अंदर और ब्रैकेट के बाहर। ब्रैकेट के अंदर देखो सिक्स है, तो ये सिक्स फोर से मल्टीप्लाई होकर निकलेगा तो बनेगा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर और बाहर की तरफ माइनस सिक्स इसका स्वागत करेगा, तो ट्वेंटी फोर माइनस सिक्स कितना हो गया एटीन हो गया, प्लस का एटीन, तो प्लस का अठारह कॉस स्क्वायर एक्स। अब कांस्टेंट की बात कर लेते हैं, यहाँ पर है फोर इंटू माइनस वन, तो माइनस चार हो गया, माइनस चार अंदर से आया और प्लस का तीन यहाँ पर है, तो माइनस फोर प्लस थ्री क्या हो गया माइनस वन हो गया।
तो ये एक्सप्रेशन शायद वही आ गया, बत्तीस, यहाँ पे thirty two minus forty eight, eighteen और minus one, thirty two minus forty eight, eighteen और माइनस वन, पावर वैसे ये six four two zero, six four two zero, मतलब यहाँ पे कोस की पावर जीरो समझ सकते हो आप। तो दोस्तों ये हो गया अपना क्वेश्चन नंबर 25 कंप्लीट, अपनी एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई है। अगर आपको इनमें कंफ्यूजन है तो आप मेरे को एक बार कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, अगर क्लियर हो गया तो भी आप कमेंट बॉक्स में बताओ कि कैसे आपको समझ में आया। और इनसे रिलेटेड जो फॉर्मूले होते हैं आप भी ऐसे ही करो कि पहले क्वेश्चन को देखते, जब भी एग्जाम हो तो क्वेश्चन को देखते ही पहले फॉर्मूले जो है उनकी लिस्ट रफ में यहाँ पर कहीं भी लिखने की कोशिश करो और ये देखो कि इस बार कौन सा फॉर्मूला यहाँ पर सूट होगा, वही आप यहाँ पर लगाओ। तो दोस्तों मिलते हैं अब अगले वीडियो के अंदर और उसमें हम एक्सरसाइज 3.4 की थ्योरी लेकर आएंगे और वो भी मज़ेदार थ्योरी एकदम, उसको भी मज़ा आएगा। फिर थ्योरी हो जाएगी अपनी कंप्लीट, फिर करेंगे exercise. Thank you very much.